Hello my dear students, good evening all of you. तो Current अफेयर कंपाइलेशन जो हमने फर्स्ट एडिशन Launch किया था, जनवरी से जून तक का डाटा आपको दिया गया था। अब ये थर्ड एडिशन हमने Launch कर दिया है आज। फर्स्ट एडिशन का रिस्पांस बहुत अच्छा रहा, कंटेंट को बच्चों ने बहुत अप्रिशिएट किया। तो उसी को ध्यान में रखते हुए जो हमने प्लान किया था कि टाइमली हम करंट अफेयर कंपाइलेशन आपको प्रोवाइड करेंगे। तो पहला जो एडिशन आया था वो सिक्स मंथ का था, जनवरी से जून तक का डाटा था। तो इशू वन एंड टू उसमें कंबाइंड था। वो जो पहला कंपाइलेशन करंट अफेयर का आपको मिला था वो जनवरी से लेकर जून तक का दो इशू कंबाइंड थे। थर्ड इशू हमने आज Launch कर दिया है, मतलब ट्वेंटी थर्ड अगस्त को, आज ट्वेंटी थर्ड अगस्त को हमने सेवन पी एम पे Launch कर दी है कंपाइलेशन। इसमें आपका जो डाटा है जून जुलाई अगस्त, इसमें कंटेंट कवरेज आपका जून जुलाई अगस्त। तो पिछली बार की तरह इस बार के भी एडिशन में आप देखेंगे प्योर कंटेंट है, बहुत ज़्यादा कोई इमेजेस वगैरह आपको नहीं मिलेंगी, ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट कवर है इसमें। और जैसे कि पिछले एडिशन में भी लास्ट में हमने क्वेश्चन आंसर एक्सप्लेनेशन दिए थे, इसमें भी हंड्रेड क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन आंसर सब दे रखे हैं। और क्वेश्चन भी उसमें साथ में लिखा भी है किस क्वेश्चन का सोर्स कहाँ से लिया गया। तो ये जो एडिशन है सिविल सर्विसेज की तैयारी वाले बच्चे हों उनके लिए बहुत यूजफुल है, State PCS वाले भी दे सकते हैं, अदर एग्जाम सीजीएल वगैरह के लिए भी काम का है। तो कोई भी एग्जाम जहां पर करंट अफेयर आता है वहां पर पढ़ सकते हैं। कंप्रहेंसिव कवरेज है, आप देखेंगे कवरेज जो हॉलिस्टिक मैनर में है। तो क्वेश्चंस जो लास्ट में दे रखे हैं वो जरूर देखने चाहिए और उसमें सोर्स भी लिखे हुए हैं। करंट के लेटेस्ट क्वेश्चन है जो अलग अलग न्यूज़पेपर सोर्सेज से लिए गए, मतलब क्वेश्चन ओरिजिनली खुद फ्रेम किए हुए क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो आरोहन प्रेपॉन का ज्वाइंट इनिशिएटिव है करंट अफेयर कंपाइलेशन, आज से ये अवेलेबल हो गई है। प्राइस वगैरह कोई चेंज नहीं किए गए, जो पहले प्राइस था वही सेम नाइन्टी रुपीज़ का प्राइस रखा गया है। आरोहन के ऐप पर अवेलेबल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देखेंगे लिंक वगैरह मैं डलवा दूंगा इसका, ठीक है। दूसरा अनाउंसमेंट ये है, जो आरोहन पे दो लाइव बैच चल रहे थे, CGPDTM, CGPDTM का जो बैच हमने Launch किया था पिछले महीने और हमने बोला था कि हम टाइमली कंप्लीट कर देंगे, ये बैच आपका कंप्लीट हो गया। CGPDTM कंप्लीट हो गया बैच, पूरी तरीके से हमने पढ़ा दिया है। और जो भी वीडियो हैं वो वन ईयर वैलिडिटी तक के लिए अवेलेबल हैं। कि मान लो किसी ने जीके करंट अफेयर इस बैच में पढ़ लिया, किसी और एग्जाम में काम आए, तो वन ईयर तक के लिए वैलिडिटी है। तो आपका प्री में फिर Mains में भी काम आ जाएगा, कोई और एग्जाम देना है ये टॉपिक उसमें भी काम आ जाएंगे। तो CGPDTM ये बैच कंप्लीट। और SSC JE का जो हमने बैच शुरू किया था, SSC JE CGL combined batch जो हमने शुरू किया था, ये बैच भी कंप्लीट हो गया।
तो जीके करंट अफेयर लास्ट सब्जेक्ट चल रहा था, CGPDTM, SSC JE, CGL दोनों बैच कंप्लीट। सारे के सारे लेक्चर रिकॉर्डिंग में अवेलेबल हैं। SSC जेई सीजीएल वाला जो बैच है वो टेन मंथ की वैलिडिटी है इसकी, और CGPDTM वाला जो है इसकी वन ईयर वैलिडिटी है। SSC जेई में जीएस में आपको कुछ सब्जेक्ट एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, जो ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, पॉलिटी है। ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी, ये कुछ सब्जेक्ट हैं जो आपके CGPDTM में नहीं है, SSC जेई में है। ठीक है, ये दोनों में कंपैरिजन कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा बैच ईएससी का बैच चल रहा है जो लाइव सेवन्थ नंबर सब्जेक्ट उसमें चल रहा है अभी। ईएससी का जो लाइव बैच चल रहा है, सेवन सब्जेक्ट चल रहा है, एप्टीट्यूड चल रहा है इसमें। करंट अफेयर आज कंप्लीट हुआ। ईएस के बैच में करंट की कुछ क्लासेस मैं ऐड करूंगा दिसंबर में एग्जाम के पहले, और इनके तीन जो सब्जेक्ट रह जा रहे हैं वो ICT, project management, standard and quality. तीन सब्जेक्ट इस बैच के रह रहे हैं, ICT, project management, standard quality. तो स्टार्टिंग में ही हमने अक्टूबर इस मंथ के लिए, इस बैच के लिए बोला था अक्टूबर में ख़त्म कर लेंगे, टाइमली कंप्लीट हो जाएगा। ऑलरेडी सारे बैच जितने भी बैच हमने आरोहन पे चलाए टाइम से पहले पूरे हुए। तो इंजीनियरिंग सर्विसेज वाला आईसीटी, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, स्टैंडर्ड क्वालिटी, तीनों टॉपिक मुझे कराने हैं। एप्टीट्यूड खत्म हो जाएगा जल्दी, तो फिर अभी उसके बाद आईसीटी शुरू करेंगे। एप्टीट्यूड अभी चल रहा है, वो खत्म होने के बाद आईसीटी स्टार्ट हो जाएगा, सितंबर फर्स्ट वीक मान के चलिए आप। ठीक है, एक बैच आपका bpsc, bpsc और यूपीपीसीएस का जो बैच चल रहा है, सिक्सटी नाइन्थ bpsc जो होना है सितंबर में, और यूपीपीसीएस Prelims, ये वाला जो हमारा बैच चल रहा है इसमें दो टॉपिक होने हैं, बाकी सब कंप्लीट है। एक तो इसमें ज्योग्राफी शुरू करूंगा मैं अभी जल्दी ही, एक आध वीक के बाद इसमें ज्योग्राफी शुरू करूंगा, और इसमें Bihar local, Bihar local GS, ये दो ही चीज़ें करानी है। बाकी ये बैच भी आपका कंप्लीट हो चुका है, सारे टॉपिक करा दिए हैं, और जो भी बैच हुए हैं, जितनी क्लासेस हो चुकी हैं, रिकॉर्डिंग में सब अवेलेबल हैं। ये बैच भी वन ईयर के लिए वैलिडिटी है, ईएस वाला भी वन ईयर के लिए है। One year validity date of purchase से काउंट किया जाता है, जब आप उस बैच में एनरोल कर रहे हैं तब से एक साल। SSC जेई टेन मंथ के लिए है, बाकी सारे बैच आरोहन पे वन ईयर के लिए हैं। टेक्निकल में भी सिंगल सिंगल कई सब्जेक्ट अवेलेबल है, Test Series ऑलरेडी चल रही है। ठीक है, bpsc वाले में Test Series ऑलरेडी इंक्लूड कर दिया है मैंने, पहले अलग से था Test Series, bpsc के कोर्स में ऐड कर दिया है मैंने। CGPDTM की Test Series CGPDTM के कोर्स में अवेलेबल है, अलग से भी अवेलेबल है। ठीक है, ईएस वाले में Test Series अलग है, कोर्स अलग है, क्योंकि पहले शुरू में Launch हुए थे ये बैच। ये सारी बात कंप्लीट हो गई। और इसके अलावा जो मैंने आपसे कमिटमेंट किया था कि यूट्यूब पर भी आपको काफ़ी क्लासेस मिलेंगी, तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा मिला होगा। जो Saurabh Pandey GS for all YouTube वाला चैनल है उस पर आपको काफ़ी हेल्प हो गई होगी। मेरा ये मानना है कि काफ़ी क्लासेस हमने कोशिश की है उस पर आपको प्रोवाइड की जाए। हंड्रेड परसेंट तो यूट्यूब पर नहीं पॉसिबल है, पर काफ़ी क्लासेस मैंने कोशिश की कि आपको यूट्यूब पर भी मिल जाए। उसके अलावा क्वेश्चन प्रैक्टिस वाली पीडीएफ, आईपी की पीडीएफ, आईपी के पूरा कोर्स, सात लेक्चर जो थे, इन्वायरमेंट पूरा अवेलेबल है यूट्यूब पे। तो काफ़ी क्लासेज आपको जो aarohan के माध्यम से यूट्यूब पर भी अवेलेबल हो पाई हैं। और मेरा मानना है कि आपको कई स्टूडेंट्स को बेनिफिट किया होगा। जो स्टूडेंट्स बहुत नॉमिनल अमाउंट भी मान लो अफोर्ड नहीं कर पा रहे, या जो स्टूडेंट फ्री एजुकेशन के ही चाहते हैं, उनको भी काफ़ी हेल्प aarohan के माध्यम से हो रही होगी, क्योंकि aarohan के टेलीग्राम पे या aarohan की वेबसाइट पर या ऐप के ऊपर क्विज भी डेली जा रही है। पाँच पाँच क्वेश्चन तीनों पे जाते हैं, पाँच टेलीग्राम, पाँच ऐप वेबसाइट, पाँच ऐप पर पंद्रह क्वेश्चन डेली करंट के जाते हैं। वेबसाइट पर डेली करंट के टॉपिक भी दिए जाते हैं, जो सिविल सर्विसेज वालों को भी हेल्प कर सकता है। फिर पीडीएफ जो मेरे एंड से जा रही है वो भी बनाकर मैं शेयर करता हूँ। Class Notes आपको सारे ओपन है, ठीक है। लेक्चर भी जहाँ तक मैक्सिमम कोशिश होती है लेक्चर भी प्रोवाइड कर रहे हैं। तो मेरा ये मानना है कि आपको aarohan के एंड से हेल्प हो रही होगी। बाकी और आपकी कोई डिमांड हो, कुछ कमी आपको कहीं लग रही हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। कमेंट में किसी बच्चे को भी कुछ भी लगे, कोई अपनी बात को कहना चाहे तो वहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा कमेंट में। मैं कमेंट सारे पढ़ूँगा, उसमें देखूँगा मैं भी कहीं प्रॉब्लम हो तो आप मुझे बताएँ कि जो हमने कमिटमेंट किया था या जो आपने एक्सपेक्टेशन रखी थी हम उसको फुलफिल कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। कहीं भी कोई भी कमी लगे ओपनली आप कह सकते हैं अपनी बात को, पर जेन्युइन बात करिएगा। क्लास की हो, नोट्स देखे हों, चीज़ें आपने एक्सेस की हों और उसके बाद अगर आपको कमी लगी हो तो आप बताएँ। ऐसा ना हो कि आप पहली बार वीडियो देख रहे हो और पहली बार में आप कह दें कुछ नहीं मिला। तो आप एक बार सारे प्लेटफॉर्म चेक कर लीजिएगा, aarohan की वेबसाइट भी, aarohan का टेलीग्राम, उसके अलावा ऐप, बहुत सी चीज़ें फ्री अवेलेबल हैं, ठीक है। तो मैगजीन का अगला एडिशन भी आ गया है, जो बैच चल रहे थे कंप्लीट कर दिए हैं। दो बैच अभी रनिंग, State PCS वाला जो दो टॉपिक कराने हैं और ईएस वाला, ये दो बैच रनिंग है। जीएस को लेकर अब अगला बैच जो मैं Launch करूंगा लाइव, रिकॉर्डिंग तो अवेलेबल है, प्रीवियस बैच जो कंप्लीट हो गया उसकी रिकॉर्डिंग अवेलेबल है। जीएस का एक जनरल बैच जो आपका सीजीएल, जेई, एई, एक लाइव बैच फिर से जरूरत होगी। कई लोग वेट कर रहे हैं कि सर लाइव बैच अब कब आएगा, हमें तो लाइव ही करना है। तो एई, जेई, स्टेट जो भी वेट कर रहे हैं लाइव बैच के लिए, अब जल्दी ही लाइव बैच अगला शुरू करेंगे। फिर से उसमें दोबारा history, polity, geography, life science, GK current affair, फिर से वो सारे सब्जेक्ट होंगे। तो कम से कम दस पंद्रह दिन के बाद मान सकते हैं सितंबर में हम Launch करेंगे फिर से अगला बैच, जिसमें जीएस में क्या-क्या कराया जाएगा। बैच ए तो कंप्लीट कर दिया, अब बैच बी अगला जो बैच होगा। तो मैंने फिर, मैंने जो पिछली बार बोला था फिर मैं कहूँगा, एग्जाम के नोटिफिकेशन का वेट मत करिए कि नोटिफिकेशन आएगा तब हम पढ़ने बैठेंगे, नहीं तो आपकी एक ही शिकायत होगी, सर नोटिफिकेशन आ गया, टाइम नहीं मिल रहा पढ़ने का, और इतने सब्जेक्ट आप कम टाइम में नहीं कर पाओगे।
तो जब बैच शुरू हो और जिनको सिंसियरली तैयारी करनी हो, जीएस पढ़ना हो, स्टार्टिंग से ही बैच एक बार कंप्लीट कर लें ताकि नोटिफिकेशन जब आए 50% से ऊपर सिलेबस कंप्लीट हो चुका हो। CGPDTM जब नोटिफिकेशन आया था दूसरे दिन हमने बैच शुरू कर दिया था। कई जगह हो सकता है बैच अभी कंप्लीट ना हुआ हो, हम लोग बैच कंप्लीट कर चुके हैं, कल से मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस शुरू करा दूंगा, ठीक है। करंट अफेयर मैगजीन का काम चल रहा था, वो भी हो गया, आज लॉन्च कर दी गई है। तो history, polity, geography, life science मतलब biology, GK, current affair, economy, नया बैच जो लॉन्च होगा फिर से जीएस में इतने सब्जेक्ट होंगे, history, polity, geography, life science, GK, current affair, economy, environment इसमें होगा अवेलेबल। इसके अलावा तीन छः हो गए और एक सब्जेक्ट आपका और रह रहा है ना इसमें, physics chemistry, physics and chemistry. फिर से इतने सब्जेक्ट रिपीट होंगे अगला बैच जो शुरू होगा। तो अगले बैच का डेट वगैरह भी डिसाइड करूंगा मैं, प्लान बनाऊंगा इसका, अगला बैच होगा। तो जिनको लाइव में फिर से रिपीट करना है, पूरा लाइव क्लास करनी है, वो ये बैच कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग तो ऑलरेडी अवेलेबल है पिछले बैच की, जिसको एक ही दो महीने में पेपर देना हो वो उस बैच को देख सकता है। फिर से जो पूरा टाइम लगेगा ख़त्म करने में, चार महीने से कम नहीं लगेगा। भाई पिछला बैच भी हमने मई, जून, जुलाई, अगस्त, चार महीने लगे, पिछले बैच में भी उतना ही टाइम हमने बोला था। इस वाले में भी चार महीने आप मान के चले, चार से पाँच महीने। इन्वायरमेंट क्योंकि लाइव में पढ़ाएंगे तो आप मान के चलिए पाँच महीने के आसपास। पर यह है कि पाँच महीने में ये जीएस खत्म होगा, फिर से जो भी एग्जाम आएंगे उनके लिए आप रेडी रहोगे। तो aarohan के एंड से रिकॉर्डिंग बैच भी अवेलेबल है, लाइव बैच भी एक फिर से शुरू करेंगे, ठीक है। ईएससी का ऑलरेडी चल रहा है, ईएससी वाले जो बच्चे हैं ऑनगोइंग बैच को ही कवर करें क्योंकि अक्टूबर में जाके वो खत्म हो जाएगा बैच। State PCS वाले जो ऑनगोइंग बैच है उसको कर सकते हैं, अभी उसमें ज्योग्राफी और बिहार लोकल मुझे कराना है। और एक कॉमन जीएस का बैच जैसे हमने SSC जेई और सीजीएल वाला कराया था, फिर से हम शुरू करेंगे दस पंद्रह दिन के बाद, ठीक है। अगला पॉइंट है कि सर अभी जो प्री होगा, जेई का अक्टूबर में पेपर होना है, CGPDTM होना है, तो टाइमली हमने बैच खत्म कर लिया है, तो जो टाइम हमें मिल रहा है उसको हमें यूटिलाइज करना चाहिए। तो मेरे एंड से अब मैं कोशिश कर रहा हूँ क्वेश्चन प्रैक्टिस शुरू कर दूँ। हालांकि आज ही शुरू करना था, आजकल में शुरू करना था मुझे वो, तो करंट अफेयर मैगजीन आपकी रेडी हो गई है, वो भी काम खत्म हो गया। अब क्वेश्चन प्रैक्टिस ही हमें शुरू करना है। और क्वेश्चन प्रैक्टिस भी क्या, पुराने दोनों पेपर आपको दे रखे हैं, CGPDTM के जो पेपर हुए थे दोनों अवेलेबल हैं। कोर्स आपका खत्म करा दिया, चाहे तो आप पेपर पलट के देख सकते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन आपके बनेंगे। और 250 प्लस करंट अफेयर क्वेश्चन जो फाइल थी वो भी आपको पीडीएफ मैंने दे दिया है। IP की मैंने दो पीडीएफ आपको दी हैं, 60 क्वेश्चन की एक, 30 क्वेश्चन की एक। तो IP वाले जो यूट्यूब पे वीडियो पड़े हैं उसके डिस्क्रिप्शन में आप देखोगे कई सारी पीडीएफ आपको दिख जाएंगी वहां पर। IP के जो सात लेक्चर हैं उसमें पीडीएफ में देखोगे कई सारी, डिस्क्रिप्शन में देखोगे कई सारी पीडीएफ मिल जाएंगी।
उसमें मैंने एक 60 क्वेश्चन की IP की पीडीएफ, एक 30 क्वेश्चन की, दो IP की पीडीएफ हो गई, 90 क्वेश्चन हो गए। एक मैंने फिर उसमें आपको CGPDTM का ही एक राइटअप, एक पीडीएफ है उसकी अपनी, जो CGPDTM की साइट पर ही अवेलेबल था क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में, एक मैंने आपको वो प्रोवाइड किया था, वो आप रीड कर सकते थे। और 250 प्लस क्वेश्चन Current Affair मैंने आपको दे रखा है। तो कल से हम क्वेश्चन प्रैक्टिस शुरू करेंगे, कल इवनिंग से क्वेश्चन प्रैक्टिस शुरू करेंगे। कोशिश करेंगे जितने ज़्यादा सेशन हम कर पाएँ क्वेश्चन प्रैक्टिस में, तो उससे आपको रिवीजन भी हो पाएगी, तैयारी कितनी है वो भी अंदाज़ा लग जाएगा। क्वेश्चन प्रैक्टिस में अभी मेरा फोकस जीके Current Affair और IP के question, जीके Current Affair, IP और कुछ क्वेश्चन साइंस के भी ले लेंगे। तो कल से हम इसको शुरू करने वाले हैं क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन, 24 तारीख से स्टार्ट करेंगे। तो किसी दिन टाइम मिलेगा तो दो सेशन भी कर लेंगे। कल फिलहाल इवनिंग में एक सेशन रखा है मैंने, कल इवनिंग में एक सेशन होगा। परसों से कोशिश करेंगे टाइम अलाउ करेगा तो दो सेशन भी पर डे कर सकते हैं। 27-28 तारीख तक हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे, पेपर के 5-6 दिन पहले आप पूरी तरह फ्री हो जाओ, ठीक है। तो यही प्लान है मेरा आगे के लिए। अब मुझे लगता है काफ़ी जो बातें चल रही होंगी, कई सारी क्वेरी रिजॉल्व हुई होंगी, और बाकी जो भी पॉइंट है आप डिस्क्रिप्शन में लिख दीजिएगा, इसमें कमेंट में लिख दीजिएगा। जो Current Affair पीडीएफ आज Launch, जो Current Affair आज Launch हुई है उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, ठीक है। कोई और कंसर्न किसी का हो किसी एग्जाम को लेकर, आप कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं देख लूँगा उसको। Thank you class, thank you.